नमस्कार, मैं Nirmal Yadav स्वागत करता हूं आपका एक बार फिर से इस चाइल्ड एजुकेशन प्लानिंग को समझने के लिए। दोस्तों चलिए जानते हैं कि बच्चों के शिक्षण की व्यवस्था करना क्यों जरूरी है। पहले पॉइंट में समझते हैं कि आज की पीढ़ी ज़्यादा समझदार है और उनके सपने सच होने चाहिए। बच्चों के उज्जवल भविष्य के लिए शिक्षा बहुत ज़रूरी है और एक अच्छे संस्थान से उच्च शिक्षा अगर लेनी हो तो उसमें खर्चा बहुत होता है। यदि उचित योजना नहीं बनाई गई तो बच्चों के करियर की शुरुआत कर्ज के साथ हो सकती है। महंगाई के कारण भविष्य की शिक्षा बहुत महंगी होगी। समय समाप्त होने से पहले उचित वित्तीय योजना का शुरुआत करें। यदि आप आज पैसे बचाते हैं तो यह आपको कल बचाएगा। शिक्षा के लिए एलआईसी में अभी निवेश करें और अपना भविष्य सुनिश्चित करें। आप इस वीडियो में यहाँ तक आए हैं, मतलब आप ये चाहते हैं कि और डिटेल जानें, तो मेरा एक छोटा सा सवाल है, अगर भगवान ने आपको एक और मौका दिया तो आप क्या बनना चाहोगे? मेरा सवाल है कि आप क्यों नहीं बन सके? क्या आपके माता-पिता नहीं चाहते थे, आप नहीं चाहते थे, या आपकी परिस्थिति वैसी नहीं थी? चलिए जी, ये सवाल थोड़ा मुश्किल था, इसलिए मैं अब आपको पूछता हूं कि आप अपने बच्चे को क्या बनाना चाहेंगे? एक नर्स, डॉक्टर, इंजीनियर या कुछ और? और जो कुछ भी बनाना है उसके लिए धन लगता है, तो क्या आपने आवश्यक धन उपलब्ध कराया है? शिक्षा के पैसे के प्रावधान के लिए मैं आपके पास दो विकल्प देता हूं। जैसा कि हमारे पास किसी भी काम को करने के लिए दो ऑप्शन रहते हैं, वैसे ही मान लीजिए कि आज शिक्षा के लिए 20 लाख रुपए देना पड़े तो पहला विकल्प है कि पहली आसान विधि है, जब आपका बेटा या बेटी हायर एजुकेशन में प्रवेश लेने वाला हो तो आप बैंक से कर्ज के रूप में 20 लाख रुपए का ऋण ले। अब जो कर्ज लेंगे उसकी ब्याज दर मान लेते हैं मिनिमम 10% होगा, और वो अगर आपको 15 साल में भरना हो तो महीने का जो आपका ईएमआई आएगा वो होगा इक्कीस हजार चार सौ बयानवे रुपये। साल का आपका होगा 2.5 लाख के ऊपर। आपके द्वारा भरा जाने वाला रकम होगा अड़तीस लाख अड़सठ हजार रुपये। आपके द्वारा भरा गया केवल ब्याज ब्याज होगा अट्ठारह लाख अड़सठ हजार रुपये। जितना शिक्षा के लिए कर्ज लिया उस शिक्षा राशि का 2 गुना आपको भुगतान करना पड़ेगा। और जहां तक दूसरे विकल्प की बात करें तो आपका बेटा या बेटी के उम्र के अनुसार कब शिक्षा के लिए आपको जरूरी रुपए चाहिए उसके हिसाब से एलआईसी की एक पॉलिसी लीजिए। मान लेते हैं कि आपको जो 20 लाख रुपए लगने वाला है उसके लिए एक 10 लाख रुपए का बीमा ले लेते हैं, जिसमें हफ्ता भरने की मुद्दत होगी सेम 15 साल। आपको पैसा मिलने वाला है 21 साल में। महीने का आपको 4,700 रुपये इन्वेस्ट करना होगा, जो कि साल का हफ्ता होता है पचपन हजार चार सौ रुपये। आपके द्वारा भरा जाने वाला रकम होगा आठ लाख इकतीस हजार और आपको मिलने वाला जो रकम होगा वो 20 लाख होगा, यानी आपको मिलने वाला ब्याज होगा दस लाख चौबीस हजार।
यानी कि अगर ये प्रोविजन करते हैं तो दूसरे विकल्प में जितना शिक्षण के लिए लगने वाला खर्च है उससे कम रुपए बचाकर आप दुगना रुपया वापस पा सकते हो। तो आपको इन दोनों विकल्पों में से कौन सा अच्छा लगा? पेश है आपके बच्चों के शिक्षण का नियोजन के लिए बाल विद्या प्लान, जीवन लक्ष्य और जीवन तरुण। बच्चों का शिक्षण अपने जीवन की सबसे महत्वपूर्ण जिम्मेदारी है। खास आपके बच्चे के शिक्षण के लिए पहली बार एलआईसी की नई योजना, बचत करें केवल एक सौ अठहत्तर रुपये हर रोज और अपने बच्चे के शिक्षण के लिए पाएं उन्नीसवें वर्ष दो लाख चौहत्तर हजार रुपये, बीसवें वर्ष दो लाख तिरासी हजार, इक्कीसवें वर्ष दो लाख तिरासी हजार, बाईसवें वर्ष दो लाख तिरासी हजार, तेईसवें वर्ष दो लाख तिरासी हजार, चौबीसवें वर्ष भी दो लाख तिरासी हजार और पच्चीसवें वर्ष नौ लाख बारह हजार, यानी कुल मिलाकर छब्बीस लाख रुपए आपको मिलेंगे, जिससे कि आपके बच्चे के हायर एजुकेशन भी पूरे हो जाएंगे और उसके बाद अगर उसे बिजनेस के लिए कुछ पैसे लग रहे होंगे तो वो भी वहां से आपको मिल सकता है। सो देर ना कीजिए, आज ही एलआईसी में इन्वेस्ट कीजिए। और जब भी हम बात करते हैं एलआईसी की तो इसमें सबसे पहला आता है रिस्क कवर। माता या पिता बच्चों के लिए यह पॉलिसी ले सकते हैं। प्रस्तावक की आकस्मिक या प्राकृतिक मृत्यु के बाद एलआईसी आगे के प्रीमियम का भुगतान करती रहेगी। प्रस्तावक की मृत्यु पर साढ़े छः लाख रुपए तुरंत और आकस्मिक मृत्यु पर तेरह लाख रुपए बच्चों को दिए जाएंगे। उसके बाद बच्चे के पालन पोषण और शिक्षण के लिए पैंसठ हजार रुपये हर साल एलआईसी की तरफ से दिए जाएंगे। बच्चों की शिक्षा के दौरान 27.5 लाख रुपए की गारंटी दी जाएगी। और इन सभी विशेषताओं के कारण इसमें कोई संदेह नहीं है कि एक बार यह पॉलिसी लेने वाला जीवित रहे या ना रहे, उनके बच्चों के शिक्षण और विवाह के सारी जिम्मेदारी सुचारू रूप से पूरा हो सकेगी। दोस्तों, आप भी अगर ये प्लान को अच्छा समझते हो और अपने बच्चों के लिए प्लानिंग करना चाहते हो तो मुझसे संपर्क जरूर कीजिए। मेरे इस नंबर पे व्हाट्सअप करेंगे तो मेरी तरफ से रिप्लाई जरूर मिलेगा। वीडियो अच्छा लगा तो इसको लाइक कीजिए, अपने दोस्तों रिश्तेदारों तक शेयर जरूर कीजिए। आपका कोई भी क्वेरी है तो मुझसे संपर्क जरूर कीजिए। मिलेंगे अगले वीडियो में नए कॉन्सेप्ट के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। Thank you very much.